नमस्कार, नेक्स्ट नाइन नियोज देख रही है आप और मैं हूँ आपकी साथ प्रग्या सिंग पाश्रिम बंगाल के मुख्यमंत्री मम्ता बनर जी को अब अस्पताल से छुटी मिल गई है फिलहाल सिर पर चोट लगने की वज़ा से वे अब्जर्वेशन में रहने वाली है राज्य सरकार के जरिये संचालित SSKM अस्पताल के डारेक्टर डॉक्टर मनी मुई बधोपुशाई ने इसकी जानकारी दी मुख्या मंतरी मम्ता बनर जी को घर पर गिरने की वज़ा से उनकी सर में गंभीर चोट लग गई थी उन्हें तुरंत हॉस्पिटल में लजाए गया जहां डॉक्टरोंने को चिटा के लगाए और उनका इलाज किया अस्पिताल के डारेक्टर ने मीडिया से रूबरू होते हुए बताया कि चोट का इलाज होने के बाद ममता बनर जी को डिस्चार्ज कर दिया गया है उन्होंने बताया कि सीम को पीछे से धक्का लगा था जिसकी वज़ा से वे गिर गई और जोरान उनकी सर पर गमफीर चोट लग गई बता दे कि इसके बाद उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया हॉस्पिटल की डारेक्टर ने बताया है कि फिलहाल घबराने की जरूरत नहीं है ममता बनर जी के माथे पर तीन टाके लगाए गए हैं और एक टाका उनकी नाग पर भी लगाए गया जहां से लगातार खून बह रहा था हॉस्पिटल के डिरेक्टर ने बताया कि ममता बनर जी को शाम लगभग साड़े साथ बज़े लेकर आया गया जोरान हमें कुछ समझ नहीं आया लेकिन जाच करने के बाद पतशला कि ममता बनर जी के सर में और नाक पर गहरी चोट लगी है जिसके बाद इलाज करने के बाद उन्हें वापस घर बेज दिया गया अस्पताल के डारेक्टर ने बताया सीम के माते पर तीन टाके और नाक पर एक टाका लगाये गया है जरूरी ड्रेसिंग की गई ECGI सिटिस्ट के अंड्रेस सी जरूरी जाच भी की गई इस संबन्ध में डॉक्टरों ने अपनी राए भी बता दी है उन्होंने कहा कि घबराने की कोई जरूरत नहीं है अस्पताल में भी यहाँ पर ममता बनर जी को यही सलाह दी गई कि वे जादा से ज्यादा खयाल रखे इस दोरान देखने के लिए मिला कि ममता बनर जी की समर्थ को की बीच हरकंप मच गया ममता बेनर जी के परिवार ने बताया कि मुख्यमंत्री एक कारेकरम में हिस्सा लेकर काली घाट इस्तित अपने घर पहुच जहां पर वे गिर गए टेमसे ने ममता की तस्वीर को सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्स पर साज़ा करते हुए उनके साथ हुए इस हाथसे की ज्यानकारी दी इसे के साथ बता दे कि ममता के गिरने की खबर मिलते ही राष्ट्रिय महा सच्चेव और ममता की भती जी अभिशेक बेनर जी ने तुरंत उन्हें हॉस्पिटल में एड्मिट करा था फिलहाल ममता बेनर जी की हालत इस थिर बताई जा रही है